गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स वेलकम टू टीचिंग गुरू तो आज की टोपिंग में हम देखेंगे ग्रैंडिंग विल डेजिगनेशन यानि कि जो हमारा ग्रैंडिंग वील होता है उसके उपर जैसे की अब रैस्तिव टाइप ग्रेंड साइज बॉंड कौन सा बॉंड करता है जिससे काट करते हैं किसी सर्फेस को या उसको फोड है उसको समूहत बनाते हैं सर्फेस को में क्रैंड वील मर्ल इसको बनाते हैं तो यह अलग तरह की इलिआ होते हैं पर क्या करना है यानि कि हमने क्वश्च को ज्यादर मॉटप कर ने करने सर्फेस हमारी हार्ड है स्मूथ है मटेरिल कौन से सर्फेस का तो उसी साबसे हम जो हमारी ग्रैंडिंग वील है वो खरीदते हैं तो ग्रैंडिंग की एक बार डैफिनेशन देखे लेते हैं मैं और वैसे बता चुका हूं अब प्रिविएस वीडियो में तो एक बार इस बार तरीकल से बना होता है और वो क्या करते हैं जो वो ब् Number करते हैं वो और और अब अब देख लेते हैं कि इसकी वील की designation तो जैसे कि Abrasive Type है ठीक है तो हम देखेंगे उसके वपर कौन सा Abrasive Type हमें यूज करना पड़ता है या फिर कितने कितने तरह कि हमारे Abrasive Types होते हैं grinding wheel के these are the hard material with adequate toughness यह सबसे hard material होता है grinding wheel में और इसकी एक toughness होती है जैसे कि हमारे पास हो जाता है Aluminium Oxide का या फिर Silicon Carbide का Aversive Type है ये Silicon Oxide या फिर Silicon Carbide ये Depend करते हैं कि हमारे पास Material कौन सा है जो हमारा जिसको हमने कट करना है वो Material कौन सा है यानि कि हमारी Work Surface कैसी है उसके बाद आता है कि Grain Size कि हमें कौन से Grain Size का grinding wheel है वो लेना चाहिए The Size of the Aversive Grain जनली कालड है Great जो उसका Size होता है Grain का उसको हम Great बोलते है जैसे कि हमारे पास Course Grain है या फिर Super Fine Grain है Course Grain में क्या जाता है 6 to 8 यानि कि 6 to 8 के ये उसकी Grain है जैसे 1, 2, 3, 4, 5, 6 इसमें 6 to 8 Grain होगे Course Grain Course का क्या मतलब बड़े-बड़े Grain होगे जितने बड़े Grain होगे उतनी जो हमारी Surface की यानि कि Surface की जो Smoothness है वो अच्छी नहीं होगी बड़े Grain होगे तो यानि कि अच्छी से उसको Smooth नहीं करे रहा Surface को जितने उसके Superfine Grain होगे Superfine में क्या 500 से लेके 600 तक की 500 से 600 Grain होगे Grain हम किसको बोल रहे है जो ये चोटे-चोटे दाने से होते हैं जैसे कि हमारे वील होता है उसके अपर चोट-चोटे दाने होते हैं तो उसको हम Grain बोलते हैं जितने ज़्यादा दाने होंगे उतनी हमारी जो Surface है Superfine हमें जो हमारा वर्कपीस है उसकी Superfine हमें Surface मिलेगे जब हम उसके उपर से Material रिमूव करेंगे ये विल्कुली Fine quantity में Material रिमूव करते हैं यानि कि बहुत कम Material रिमूव करते हैं Micron में Material रिमूव करते हैं हम इसकी मज़ से जो हमारा Grinding Wheel होता है और उसके बाद जाता है हमारा Bond तो इसमें देखते हैं कि कौन सा Bond हम इस्तमाल करते हैं Its function is to keep the abrasive grain together under the action of grinding force तो Bond का क्या मतलब है कि अब देखिए जो हमने ये दाने हम जिसको दाने बोलते हैं Grain बोल रहे हैं ठीक है और abrasive grain जिसको हम बोल रहे है तो ये दाने ये कैसे यानि कि एक wheel में कैसे चिपके हुए कैसे हैं तो ये Bond से हमें पता चलता है यानि कि जो ये दाने एक दूसरे के ये एक इप्ट अब्रेसिव ग्रेंड टूगेदर जिसको ये Bond क्या होता है दानों को पकड़ के रखा होता है एक स्टरफ के यानि कि जैसे इस पोस करो ये दाने है तो ये उसके जो wheel से attached कैसे है तो ये हमें बोल से पता चलता है जब यानि कि जब हम wheel की मद से उस grinding wheel की मद से grinding करते है surface की उपर तो इसमें चार तरह के मरफा साथ vitrified, silicate, rubber और synthetic synthetic bond, vitrified, silicate और rubber bond जो verified bond होता है ये हम basically क्या होता है bond is actually clay with fluxes ये clay और fluxes से जो जुड़ा होता है और silicate होता है sodium silicate और water silicate bond the sound of sodium silicate से बनाता है rubber क्या होता है ने चिरल और synthetic rubber से बनाता है और synthetic क्या होता है ओ criança थिर्मो सेटिंग resign, जो थर्मो सेटिंग resign के थार्मो थर्मो फ्लास्टर होती है थर्मो सेटिंग है कि किसीथी सेफ में दο meisten को ρिशाइज कर सकते है और उसके बाद जाते है हमारा grade यानि कि हमने जो grade है वो कौँचा चूज करना है It is the hardness of the wheel, grade depends upon the kind of mood यानि grade से हमें क्या पता चलता है, hardness पता चलती है wheel की ठीक है, grade से हम इसके define कर सकते हैं कि जो wheel है उसकी hardness कैसी होगी जैसे कि हमारे पास तीन तरह की hardness होती है एक होती है very soft, medium और third one होती है हमारे पास hard Very soft में हम बहुत सकते हैं कि जो a से लेकर j तक के बीच में जो wheel होता है उसकी hardness होती है वो very soft hardness यानि कि वो very soft जो उसकी grade होती है उसके बाद जाता है medium, medium में क्योंता है j से लेकर s तक medium आ जाते है और S से लेके Z तक है हमारे जो hard grade size में आ जाती है जितना जादा हम उसका जैने की alphabetic का order जैसे की increase करेंगे जितना जादा तो उससे हमारी जो grade उसकी wheel की hardness है वो भी increase होती जाएगी यह हमें depend करते हैं कि हमें किस तरह का hardness हमें चाहिए उसकी wheel की की दोई कसे तक हमारी surface कैसी है उसके उपर डिपेंड करता है यह grade उसके बाद ढ जैसे की open densa or medium है जो open structure होगा उसके जो दूर-दूर होंगे ší ट्रेशर फाता एक है डैन्स होगा उसके थोड़े पास में होगे और मीडियुम वह निडिगा उसके और भी पास में होगे जो यानि की सपेसिंगीificar मैंsim the पता चलते कि स्ट्रूक्च्र मालेशन होगा उसकी स्ट्रूक्चर का होता है तो उससे क्या पता चलता है जैसे अगर कोई अलफाबेट होगा तो से आपको उसका ग्रेड का पता चलेगा जैसे कि हमने इसमें बात किया कुछ नहीं समझें तो कमेंट बोक्स में बता सकते हैं थेंक्ट्य वीडियो देखने के लिए